तो दोस्तों मैं बता दूं कि रतनपूर यहां पर है रतनपूर में इनका सासन चल रहा था बाहर साय बाहरेंद्र का ठीक है तो बाहर साय बाहरेंद्र का एक ठो सिलाले के बिलासपूर है बिलासपूर जिला यह छोटा सा मैं बनाया हूँ तो इस बिलासपूर जिला के इनका इंक्ठो कोशगयी छूरी यहाँ पर है कुशगयी तो यहां से और यहां से रथनपूर और कुशगयी से दो सिला लेक प्राप्थ हुआ उसी सीरालेक मैं बता है कि बाहर साय बाहरेंद्र नाम का कोई राजा यहाँ पर पंद्रहुई सतापदी के अंतिम अंतिम में सासन कर रहा था जो की कल्चूरी वंस का था ठीक है तो दोस्तों मैं बताया कि इस कुस गई सीला लेक्स जो है उससे हम लोग को यह पता चलता है कि यहाँ पर इनके उपर कुछ पठान लोग आकरमण कर दिये थे जो की हाथी पकड़ने के लिए इस जंगली छेत्र में आये थे नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल आल 36 गड़ में आपका स्वागत है दोस्तों हम लोग आज के इस वीडियो में रतनपूर के कल्चूरी वंस को पढ़ेंगे दोस्तों आज तक के वीडियो में हम लोग रायपूर के कल्चूरी वंस को पढ़ते आ रहे थे लेकिन रायपूर का कल्चूरी वंस समाप्त हो गया है अब हम लोग चालू कर रहे हैं रतनपूर के कल्चूरी वंस को अंदकार यूग के बाद दोस्तों रतनपूर का कल्चूरी वंस दो भागों में बढ़ गया था तो रतनपूर के कल्चूरी वंस को हम लोग अभी पढ़ेंगे दोस्तों पंद्रवी सताबदी के अंतिम अंतिम में अचानक से पता चलता है कि रतनपूर में भी कल्चूरी वंस का एक राजा सासन कर रहा है जिसका नाम है बाहर साय बाहरेंद्र दोस्तों मैं बता दूं कि ये बाहर साय बाहरेंद्र का दोठो सिलालेक प्राप्त हुआ है एक रतनपूर से और एक कुसगई से कुसगई कहा है तो छूरी को कुसगई कहा जाता था उस टाइम पे कुसगई छूरी मतलब कुर्बा जिला में ठीक है तो दोस्तों मैं बोला कि 15 सताबदी के अंती मंती में पता चलता है कि रतनपूर्ग में भी एक सासन कर रहा है बाहर साय बाहरेंदर नाम का एक राजा जो की कल्चूरी वंस का है उसका दोठो सिला लेक प्राप्त होता है कोसगई से और एक रतनपूर से तो दोस्तों ये कोसगई और रतनपूर का जो सिला लेक प्राप्त होता है उसी सिला लेक से हम लोग को पता चलता है कि इस वंस का भी यहाँ पर सासन चल रहा था और एक साखा यहाँ पर भी चल रहा था और उसके सासक थे बाहर साय बाहरेंदर तो दोस्तों हम लोग को मैं ब करने वाले पठान लोग इनके उपर आक्रमड कर दिये थे ठीक है मैं एक बार मेप बना के आप लोग को समझाने का कोशिज करता हूँ देखिए यहां पर मैं छोटा सा एक 36 गड़ का मेप बनाता हूँ ठीक है यह माली जी यह 36 गड़ है ठीक है यह 36 गड़ है जिसमें से यह स उंगेली जीला है यहां पर बिलासपूर जीला है और यहां पर औरेला पिंडरा और मर्वाही है इसके बाद हम लोग का यह कुर्बा है और यह राइगड़ है यह बिलासपूर है तो दोस्तों मैं बता दूं कि रतनपूर यहां पर है रतनपूर में इनका सासन चल रहा था बाहर साय बाहरेंद्र का ठीक है तो बाहर साय बाहरेंद्र का एक ठो सिलाले के बिलासपूर है बिलासपूर जिला ये छोटा सा मैं बनाया हूँ तो इस बिलासपूर जिला के रतनपूर नाम के गाउं में इनका एक ठो सिलाले क प्राप्थ हुआ है और एक ठो कोसगई छूर यहां पर है कोसगई तो यहां से और यहां से रतनपूर और कोसगई से दोठो सिलालेक प्राप्थ हुआ उसी सिलालेक से हम लोग को पता चलता है कि बाहर साय बाहरेंद्र नाम का कोई राजा यहां पर पंद्रहुई सताबदी के अंतिम अंति में सासन कर रहा था जो की कल्च पठान लोग आक्रमड कर दिये थे जो की हाथी पकड़ने के लिए इस जंगली छेत्र में आये थे उन लोग इनके उपर आक्रमड कर दिये थे पठान लोग तो दोस्तो इसके कारण से कोसगई में इनका एक किला था उस किला में जाकर छुपना पड़ा था इनको बाहर साय ब तो देखें लेकिन लास्ट लास्ट तक ना ये बाहर साय बाहरेंद्र जो थे वो पठान लोग को हरा कर और उनको खदेड दिया था यहाँ पर नदी है दोस्तो सोन नदी ऐसे करके परवाहित हुआ है यहाँ से अमर कंटक से निकलता है तो इस अमर कंटक से जो सोन नदी निक वो कुन बाहर साय बाहरेंद्र ठीक है इतना समझ गये इसके बाद मैं बता दू दोस्तों बाहर साय बाहरेंद्र जो थे वो चैतूरगड में कीला का निर्माड करवाय थे चैतूरगड कुर्बा में ही है इस आसपास है कुर्बा में चैतूरगड तो उस चैतूरगड में कील का निर्माड कुन करवाया था तो बाहर साय बाहरेंद्र ने करवाया था और एक जगा है लाफागड यहीं पर कुर्बा में ही है इस कुर्बा में ही लाफागड एक जगा है तो उस लाफागड में महिसासुर मर्दनी माता महिसासुर मर्दनी का एक मंदीर निर्माड करवाय ठीक है किसने बाहर साह बाहरेंद्र ने लाफागड में क्या करवाया था लाफागड में महिसाशुर मर्दनी का एक मंदीर बनवाया था ठीक है और कोसगई में कोसागार का निर्मार करवाया था यहां पर कोसगई है कोर्बा जिला में ही वहां पर कोसागार का निर्मार करव था बाहर साय बाहरेंद्र ने और दोस्तों मैं बता दूं कि ये बिलासपूर जिरा के रतनपूर नाम के गाउं में महमाया मंदिर का मा महमाया का मंदिर है उस मा महमाया के मंदिर के बगल में एक ठो सभागरी है उस सभागरी का जड़ो धार भी यही करवाया थे बाहर सी बा ठीक है उनके पुर्वजों को सेन्यकार करने के लिए उन्होंने सोना खान के जमिदारी को उनको गिप्ट कर दिया था सोना खान की जमिदारी कहां थी तो जानगीर चापा में थी सोना खान की जमिदारी उनको इस सोना खान की जमिदारी को दे दिया था किसको बीर नरायंसी क के पूरवजों को कुन दे दिया था बहरेंद्र साय ने दे दिया था ठीक है अब दोस्तों बहरेंद्र साय के बारे में इतनी जनकारी मिलती है अब अगला सासक आते हैं रतनपूर के कल्चूरी वंस में अगला सासक आते हैं कल्याण सींग ठीक है तो हम लोग अब कल्याण सी स्थापना कर दिये थे चैतूर गड़ में जो खिला इनके पिताजी बनवाय थे बाहर साय बाहरिंद्र मैं अभी अभी बताया कि बाहर साय बाहरिंद्र ने चैतुरगड में एक किला बनवा दिया था तो उसमें कल्याण सी ने उस चैतुरगड के किला में क्या किया था स्री जगरनाथ स्वामी का मंदीर का इस्थापना कर दिया था ठीक है देखिए अब कल्याण सीं के बारे में कई विद्वानों का ये मतभेद है कि एही कल्याण सीं जो थे वो मुगल समराट अकबर के दर्बार में जाकर आठ साल रहे थे और उनके समकाली ने सासन कर रहे थे मैं क्या बोला कि कल्याण साय के बारे में कई विद्वानों के बीच में मतभेद है कि अखबर के दर्बार में आठ साल जाकर ये कल्याण साय जाकर चतिस गड़ से दिली में वहाँ पर रहे थे मुगल समराज्य में ठीक है लेकिन दोस्तों एक दिकत और है इसमें कि ये चुके जहांगीर एक बूक है और कल्याण सींग का एक बीर गाथा है जिसका नाम है दोस्तों गोपला गीत कल्याण सींग के गोपला गीत और तुझू के जहांगीर से या पता चलता है कि ये जहांगीर के दर्बार में आठ साल थे और जहांगीर के समकालिन थे ना कि पुत्र परवेज इलहाबाद से आया और अपने साथ रतनपूर के कल्याड सीह को लेकर आया जिसके बिरूद मेरे पुत्र परवेज ने सैनिक भेजा था तो कल्याड सीह ने नजराने के रूप में असी ठो हाथी और एक लाख रुपिया भेट किया तो दोस्तो इससे एकदम इसपष्ट होता है कि परवेज हो सकता है कि 36 गड में यूद किये होंगे ऐसा कहीं लिखानी मिलता है कि जहागीर के पुत्र जो परवेज थे वो यहाँ पर आकरमण किये थे इससे इस लिखावट से इसपष्ट होता है कि परवेज जो थे जो आगीर के पुत्र थे वो यहां पर आक्रमण किये होंगे और हमारे कल्याड सी जो राजा थे उनको हराए होंगे और उनको पकड़ कर ले गया होंगे वहां पर मुगल समराज में और दोस्तों वहां पर कल्याड सी असीठो हाथी और एक लाख रुपिया देते हैं और मुक्ति पाते हैं ऐसा मिलता है और दोस्तों एक book का मैं नाम बताया जो कि कल्यानषी का है गोपलागित तो उसमें भी हम लोग को जनकारी मिलता है कि कल्यानषी आठ साल जहागीर के दरबार में जा कर रहे थे गोपलागित से पता चलता है इससे हम लोग यह नहीं बोल सकते कि परवेज जो थे वहां यहां पर यूद किये थे कि नहीं किये थे यूद हुआ था कि नहीं हुआ था लेकिन हम लोग यह जरूर बोल सकते हैं तुजु के जहांगीर यह कहता है कि यह जो कल्याण सी थे वह गुगल समराज के अधिसत्ता को स्विकार कर दोस्तों इसी टाइम में कल्याड सी ने राजस्व पुस्तिका एक राजस्व पुस्तिका तयार किया था उसको जमाबंदी प्रणाली कहा जाता है इस जमाबंदी प्रणाली से कल्चूरी वंस का प्रसासन ब्यवस्था उनकी सैनिक ब्यवस्था उनकी राजस्व ब्यवस्थ मिश्टर चिसम ने 1868 में रायपूर और रतनपूर को 1818 ठो गड़ों में बांट दिया था और ये 1818 गड़ जो थे वह सिवनात नदी के उपर और नीचे थे यहां से सिवनात नदी निकलता है राजननद गाओं से तो ये सिवनात नदी ऐसे बहता है तो 18 ठो इधर था और 18 ठो उसके नीचे था मतलब ये सिवनात नदी के 18 उपर 18 नीचे था दोस्तो कल्याड सींग के बाद सासक आते हैं लचुमड साय, संकर साय, फिर त्रुभुवन साय, जगमोहन साय और अदली साय, फिर रडजीत साय सासक हुए तो दोस्तो इस बीटो में इतनी अगले बीटो में फिर से हम लोग रतनपूर अभी खतम नहीं हुआ है रतनपूर के कल्चूरी वन्स को पढ़ेंगे